धर्मं प्रवदतस्तस्य स काला प्रतिपुस्थिता। यो योगिनश्छन्द मृत्योर्वञ्चितस्तुत्तरायणा। सुजाता माता जी पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। जब भीष्म देव वृत्तिपरक कर्तव्यों का वर्णन कर रहे थे तभी सूर्य उत्तरी गोलार्ध की ओर चला गया। इच्छानुसार मृत्यु का वर्ण करने वाले योगी इसी अवधि की कामना करते हैं। हरे कृष्ण।
हम्म।
हरे कृष्ण।
इस प्रकार भगवत गीता में भगवान ने आठवें अध्याय में बताया है कि योग के माध्यम से कैसे सिद्धि प्राप्त की जाती है। तो उस समय पर बहुत सारे बातों का योगी को ध्यान रखना पड़ता है। जैसे सूर्य को उत्तरायण में होना चाहिए, उस समय सूर्य प्रकाशित होना चाहिए, उस समय शुक्ल पक्ष भी होना चाहिए, और जो दिन में अलग-अलग शुभ समय होते हैं उन्हीं में से कोई शुभ समय में ही शरीर त्याग होना चाहिए। तो इस प्रकार की मानसिक अवस्था में योगी अपना शरीर त्याग करता है और फिर वो उच्च लोकों में जाता है। सर्वोच्च वह ब्रह्मज्योति तक जा सकता है, लेकिन यह विज्ञान भक्तों के ऊपर लागू नहीं होता। यद्यपि भीष्मदेव बहुत महान योगी थे, इच्छा मृत्यु का वरदान था, लेकिन मुख्य बात थी कि भगवान श्री कृष्ण उनके सामने थे और उस उत्तरायण को उन्होंने एक बहाना माना अपना शरीर छोड़ने के लिए। तो उन्होंने अपना प्रवचन बंद किया और फिर भगवान की तरफ अपना केंद्र मोड़ दिया। तदोपसंहृत गिरा तदोपसंहृत गिरा सहस्रनेर विमुक्त संगम मन आदि पुरुषे कृष्णे लसत पीत पटे चतुर्भुजे पुरा स्थिते मिलित दृग विधारात। पायल माता जी पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी। तत्पश्चात वह व्यक्ति जो हजारों अर्थों से युक्त विभिन्न विषयों पर बोलता था तथा हजारों युद्ध में लड़ चुका था और हजारों व्यक्तियों की रक्षा कर चुका था, उसने बोला बंद कर दिया, बंद कर दिया। उसने समस्त बंधन से पूर्ण रूप से मुक्त होकर अन्य सभी वस्तुओं से अपना मन, मन हटाकर अपने, अपने खुले नेत्रों की उन आदि भगवान श्री कृष्ण पर टिका दिए जो उनके समक्ष खड़े थे, जो चार भुजा वाले थे और जगमग करते करते एवं चमचमाते हुए पीत वस्त्र धारण किए थे। हरे कृष्ण।
देखिए, ये अंतर होता है सामान्य भौतिकवादी व्यक्ति में जो आसक्तिपूर्ण है, <clears throat> जब उसका अंत समय आता है तो उसको अपने परिवारजन, अपनी संपत्ति, अपनी आसक्तियों का स्मरण होता है। लेकिन भक्त प्राय बाह्य रूप से ऐसा दिख सकता है कि अरे बहुत ज्यादा ये तो भौतिक ऐश्वर्यों में ही लिप्त है, ये तो अपनी जिम्मेदारियों में ही लिप्त है, इसमें बाहर वाले में क्या अंतर हुआ? अंतर यह हुआ कि अंत समय में भक्त अपना पूरा केंद्र भगवान के ऊपर रखने में सक्षम होता है, उसकी और कोई आसक्तियां नहीं होती, केवल भगवान से वो आसक्त रहता है। तो उस प्रकार इतने महान योद्धा, इतने शास्त्रज्ञ, इतने ज्ञान से परिपूर्ण भीष्म पितामह अभी पूर्ण रूप से शांत हो गए और खुले नेत्रों से भगवान को टकटकी लगा करके दर्शन करने लगे। और इस दर्शन को ही समाधि की उपमा दी गई है कि भगवान के ऊपर मानो भीष्म पितामह की त्राटक समाधि लग गई हो। अनीता माता जी तात्पर्य पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। अपना भौतिक शरीर त्यागते समय भीष्मदेव ने मनुष्य के महत्वपूर्ण कार्यों से संबंधित यशस्वी उदाहरण प्रस्तुत किए। मरते हुए व्यक्ति को जो विषय जितना अधिक आकर्षित करता है वह उसके अगले जीवन का शुभारंभ बनता है। अतएव यदि कोई परमेश्वर श्री कृष्ण के विचारों में लीन रहता है तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि उसके लिए भगवान के धाम में वापस जाना निश्चित है। इसकी पुष्टि भगवत गीता में हुई है।
हम्म।
और मृत्यु के समय जो केवल मेरा स्मरण करते हुए शरीर का त्याग करता है वह तुरंत मेरे स्वभाव को प्राप्त करता है। इसमें रंच मात्र भी संदेह नहीं है। शरीर त्यागते समय मनुष्य जिस जिस भाव का स्मरण करता है वह उस भाव को निश्चित रूप से प्राप्त होता है। अतएव हे अर्जुन, तुम्हें सदैव कृष्ण रूप में मेरा चिंतन करना चाहिए और साथ ही युद्ध करने के अपने कर्तव्य को भी पूरा करना चाहिए। अपने कर्मों को मुझे समर्पित करके तथा अपने मन एवं बुद्धि को मुझ में स्थिर करके तुम निश्चित रूप से मुझे पा सकोगे। हे पार्थ अर्जुन, जो व्यक्ति अपने मन को मेरा स्मरण करने में निरंतर लगाए रखकर अविचल भाव से भगवान के रूप में मेरा ध्यान करता है वह अवश्य मेरे पास पहुंच जाता है। मनुष्य को चाहिए कि परम पुरुष का ध्यान सर्वज्ञ, पुरातन, नियंता, लघुत्तर से लघुत्तम, सबों के पालक, समस्त भौतिक बुद्धि से परे, अचिंत्य तथा नित्य पुरुष के रूप में करे। वे सूर्य की भांति तेजस्वी हैं और दिव्य होने के कारण इस भौतिक प्रकृति से परे हैं। मृत्यु के समय जो व्यक्ति अविचलित मन से योग शक्ति द्वारा अपने प्राण को बहुओं के मध्य में स्थिर कर लेता है और पूर्ण भक्ति के साथ परमेश्वर के स्मरण में अपने को लगाता है, वह निश्चित रूप से पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को प्राप्त होता है।
जो वेदों के ज्ञाता हैं, जो ओंकार का उच्चारण करते हैं और जो संन्यास आश्रम के महान मुनि हैं, वे ब्रह्म में प्रवेश करते हैं। ऐसी सिद्धि की इच्छा करने वाले को ब्रह्मचर्य व्रत का आचरण करना होता है। अब मैं तुम्हें यह विधि बताऊँगा जिससे कोई व्यक्ति मुक्ति लाभ कर सकता है। समस्त इंद्रिय क्रियाओं से विरक्ति को योग की स्थिति कहा जाता है। इंद्रियों के समस्त द्वारों को बंद करके तथा मन को हृदय में और प्राण वायु को सिर के ऊपरी भाग में स्थापित करके मनुष्य अपने आप को योग में स्थापित करता है। इस योग में स्थित होकर तथा अक्षरों के परम संयोग ओंकार का उच्चारण करते हुए यदि कोई पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का चिंतन करता है और अपने शरीर का त्याग करता है तो वह निश्चित रूप से भगवत धाम को जाता है। हे प्रताप पुत्र, जो अनन्य भाव से निरंतर मेरा स्मरण करता है उसके लिए मैं सुलभ हूँ, क्योंकि वह मेरी भक्ति में निरंतर प्रवृत्त रहता है। महापुरुष जो भक्ति योगी हैं, मुझे प्राप्त करने के पश्चात कभी भी इस दुखों से पूर्ण क्षणिक जगत में नहीं लौटते, क्योंकि उन्हें परम सिद्धि प्राप्त हो चुकी होती है। श्री भीष्मदेव को इच्छानुसार शरीर त्याग करने की सिद्धि प्राप्त थी और मृत्यु के समय अपने समक्ष अपने अभिष्ट श्री कृष्ण को पाकर वे धन्य थे। अतः उन्होंने अपने खुले हुए नेत्र उन पर टिका दिए। वे अपने प्रगाढ़ प्रेम के कारण श्री कृष्ण को दीर्घ काल तक देखना चाह रहे थे। चूँकि वे शुद्ध भक्त थे, अतः उन्हें योग की विशद क्रियाओं की आवश्यकता नहीं थी। सिद्धि के लिए सरल भक्ति योग पर्याप्त है। अतः भीष्मदेव भीष्मदेव की हार्दिक इच्छा भगवान कृष्ण को साक्षात देखने की थी, जो परम प्रिय थे, और भगवत कृपा से श्री भीष्मदेव को अपनी अंतिम सांस लेते समय यह सुअवसर प्राप्त हुआ। हरे कृष्ण।
यहाँ पर दो विकल्प दिए गए हैं, या तो हम महायोगी बन जाएँ, ब्रह्मचारी बन जाएँ और सिद्धि प्राप्त करके बोहों के बीच में अपने प्राणों को ला करके ब्रह्म ज्योति में प्रवेश करने का प्रयास करें, या फिर दूसरा विकल्प है सहज रूप से भगवान की भक्ति करें और भगवान बोलते हैं कि मैं अपने भक्तों की ज़िम्मेदारी लेता हूँ। दोनों में से विकल्प हमारे पास है। यहाँ भीष्म पितामह ने कोई योगिक सिद्धि का प्रदर्शन नहीं किया, केवल भगवान के ऊपर अपने ध्यान को केंद्रित कर लिया। यहाँ पर प्रभुपाद बोल रहे हैं कि जो शुद्ध भक्त होता है, जिसका प्रगाढ़ प्रेम होता है, वही भगवान को दीर्घ काल तक देख पाता है। और हम देखते भी हैं सहज रूप से जो दर्शनार्थी आते हैं मंदिर में, वो दस सेकंड में कैसे पाँच वेदियों का, पाँच ऑल्टर्स का दर्शन कर लेते हैं, उनको ही मालूम है। और एक तीन तीन मिनट में दर्शनार्थी हमारे मंदिर में हो जाती है, तीन मिनट में ही पाँच ऑल्टर के दर्शन हो जाते हैं। लेकिन कहने का अर्थ है कि जितना प्रेम ज़्यादा उतना ही देर तक व्यक्ति भगवान का दर्शन कर सकता है। तो उस प्रकार से भीष्म पितामह दीर्घ काल तक भगवान का दर्शन करने में संलग्न हो गए।
विशुद्धया धारणया हता शुभास तदीक्षया वा सुगता युधश्रमा निवृत्त सर्वेन्द्रिय वृत्ति विभ्रमस तुष्ट्वा जनायं विसृजं जनार्दनम। अर्चना माता जी पढ़िए।
शुद्ध ध्यान द्वारा भगवान शुद्ध ध्यान द्वारा भगवान श्री कृष्ण को देखते हुए वे तुरंत समस्त भौतिक अशुभ अवस्थाओं से और तीरों के घाव से होने वाली शारीरिक पीड़ा से मुक्त हो गए। इस प्रकार उनकी सारी इंद्रियों के कार्यकलाप रुक गए और उन्होंने शरीर को त्यागते हुए समस्त जीवों के नियंता की दिव्य भाव से स्तुति की। हरे कृष्ण।
अभी अंत में भीष्म पितामह पूर्ण रूप से अपना ध्यान भगवान के ऊपर केंद्रित करके केवल भगवान को प्रार्थनाएँ कर रहे हैं। अब उन्हें शारीरिक पीड़ा से कोई मतलब नहीं, बाह्य अवस्थाओं से कोई मतलब नहीं, उन्हें बाकी कौन कौन उपस्थित है उनसे कोई मतलब नहीं। पूर्ण रूप से अपना ध्यान एकाग्र करके भगवान को शुद्ध प्रार्थनाएँ अभी बोलने वाले हैं और भगवान की ऐसी उपस्थिति में प्रार्थना करना यह बहुत बड़ा परम सौभाग्य भीष्म पितामह को मिला। तो उस प्रकार से अपनी भौतिक इच्छाओं का दमन करके भीष्म पितामह अब अपनी प्रार्थनाएँ शुरू कर रहे हैं भगवान के चरण कमलों में। श्री भीष्म उवाच इति मतिर् उपकल्पिता वित्सृणा भगवती सत्वता पुंगवे विभूमि स्वसुखमुपगते क्वचित् विहर्तुं प्रकृतिम उपेयुषि यद्भाव प्रवाह। अर्चना खटाले माता जी पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम। भीष्मदेव ने कहा, अभी तक मैं जो सोचता, जो अनुभव करता था, जो चाहता था, वह विभिन्न विषयों तथा वृत्तियों के अधीन था, किंतु अब मुझे उसे परम शक्तिमान भगवान श्री कृष्ण में लगा दो। वे सदैव आत्मतुष्ट रहने वाले हैं, किंतु कभी कभी भक्तों के नायक होने के कारण इस भौतिक जगत में अवतरित होकर दिव्य आनंद लाभ करते हैं। यद्यपि यह सारा भौतिक जगत उन्हीं के द्वारा सृजित है।
तो बोल रहे हैं कि अभी तक मैं बहुत सारे धार्मिक कार्यों में, अपनी जिम्मेदारियों में लगा था, लेकिन अब सारा ध्यान केंद्रित मैं करना चाहता हूँ भगवान श्री कृष्ण में। यद्यपि उन्हें किसी की ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी वो भक्तों के सात्वताम पति, भक्तों के वो पालक हैं, भक्तों के वो पालनहार हैं। तो ऐसे भगवान के ऊपर मैं अपना ध्यान केंद्रित करना चाहता हूँ। यद्यपि उनका भौतिक जगत से कोई लेना देना नहीं, फिर भी वो भौतिक जगत में आते हैं के साथ आदान प्रदान करने के लिए। तो ऐसे भगवान पे मैं अपना ध्यान केंद्रित करता हूँ। आशीष प्रभु, तात्पर्य पढ़िए।
राधे कृष्ण गुरु जी दंडवत प्रणाम। चूँकि भीष्मदेव एक राजपुरुष, कुरुवंश के मुखिया, महान सेनापति तथा क्षत्रियों के अग्रणी थे, अतएव उनका मन अनेक विषयों में बटा रहता था। उनका चिंतन, अनुभूति तथा उनकी इच्छाएँ विभिन्न बातों में लगी रहती थी। अब शुद्ध भक्ति प्राप्त करने के उद्देश्य से वे परम पुरुष भगवान कृष्ण पर ही सारे चिंतन, अनुभूति तथा इच्छाओं को केंद्रित करना चाहते थे। यहाँ पर उन्होंने भक्तों के नायक एवं सर्वशक्तिमान कहे गए, यद्यपि भगवान कृष्ण आदि भगवान है, लेकिन वे अपने शुद्ध भक्तों को भक्ति में सेवा वरदान देने के निमित्त इस धरा पर स्वयं अवतरित होते हैं। कभी वे भगवान कृष्ण के रूप में तो कभी स्वयं और कभी भगवान चैतन्य के रूप में अवतरित होते हैं। दोनों ही शुद्ध भक्तों के नायक हैं। भगवान के शुद्ध भक्तों में भगवान की सेवा करने के अतिरिक्त अन्य कोई इच्छा नहीं रहती, अतः वे सात्वत कहलाते हैं। भगवान ऐसे सात्वतों में अग्रणी है, इसलिए भीष्मदेव को अन्य कोई इच्छा नहीं हुई। जब तक मनुष्य सभी प्रकार की भौतिक इच्छाओं से शुद्ध नहीं हो लेता, तब तक भगवान उस, उसके अगुआ नहीं बनते। इच्छाओं को मिटाया नहीं जा सकता, लेकिन उन्हें केवल शुद्ध करना होता है। भगवत गीता में स्वयं भगवान ने पुष्टि की है कि भगवान की सेवा में निरंतर लीन रहने वाले शुद्ध भक्त <clears throat> को उन, उसके हृदय के भीतर से उपदेश देते हैं। ऐसा उपदेश किसी भौतिक हेतु के लिए नहीं है, अपितु अपने घर भगवान के धाम वापस जाने के लिए दिया जाता है। भगवान <clears throat> सामान्य व्यक्ति के लिए जो भौतिक प्रकृति पर अपना प्रभुत्व दिखाता, दिखाना चाहता है, ना केवल उसकी इच्छा पूर्ति करके उसके कार्यों के साक्षी बनते हैं, अपितु वे अभक्तों को भगवत धाम जाने के लिए कभी कोई उपदेश नहीं देते। विभिन्न जीवों, भक्तों तथा अभक्तों के साथ भगवान के व्यवहार में यही अंतर है। वे समस्त जीवों के अग्रणी हैं। जिस प्रकार राजा बंदियों तथा स्वतंत्र नागरिकों का समान रूप से शासन हो, शासक होता है, लेकिन भक्तों तथा अभक्तों के प्रति अपने व्यवहार भिन्न भिन्न होते हैं। अभक्त लोग भगवान से कभी कोई उपदेश ग्रहण करने की परवाह नहीं करते, इसलिए वे उनके विषय में मौन बने रहते हैं। यद्यपि वे अपने सारे कार्यों के साक्षी बनकर उन्हें अच्छा या बुरा फल देते हैं। भक्तगण एक भौतिक अच्छाई बुराई से परे होते हैं। वे आध्यात्म पथ पर, पथ पर अग्रसर होते रहते हैं, अतः उन्हें किसी प्रकार की भौतिक इच्छा नहीं रहती। भक्त ये भी जानता है कि श्री कृष्ण ही यदि नारायण है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ही अपने <clears throat> श्री कृष्ण अपने <clears throat> पूर्णांश से करोड़ों करोड़ोदशाई विष्णु के रूप में प्रकट होते हैं, जो सारी भौतिक सृष्टि के मूल स्रोत है। भगवान अपने शुद्ध भक्तों के साथ संगति करने को भी इच्छुक रहते हैं। इन्हीं के लिए वे सारा इस धरा पर अवतार लेकर उन्हें जीवन दान देते हैं। भगवान खुद की इच्छा से प्रकट होते हैं, वे प्रकृति की परिस्थितियों से बाध्य नहीं होते, अतः उन्हें विषु या सर्वशक्तिमान कहा गया है, क्योंकि वे प्रकृति के नियमों से कभी नहीं बनते। राधे कृष्ण।
तो यहाँ पर <clears throat> बता रहे हैं कि किस प्रकार से भगवान जब भौतिक जगत में आते हैं तो उनका एकमात्र प्रयोजन होता है सात्वताम पते। सात्वत मतलब भक्त लोग। भक्त लोग जो तीनों गुणों से ऊपर हैं, जो शुद्ध हैं, उनको सात्वत बोला जाता है। और सात्वत पति भगवान का नाम है। ऐसे भक्तों के पालक, ऐसे भक्तों के हर तरह से स्वामी भगवान श्री कृष्ण को सात्वताम पते बोला जाता है। और यहाँ पर बताया कि अच्छा तो फिर अभक्तों का क्या होता है? तो अभक्तों के साथ भी भगवान रहते हैं, लेकिन मौन रूप से रहते हैं, निष्क्रिय रूप से रहते हैं। उनके लिए केवल उपद्रष्टा बन के रहते हैं। वो जो कार्य करते हैं, उनको भगवान देखते हैं और फिर कर्म बंधनों के हिसाब से वो व्यक्ति अपने कर्म फल भोगता है। भगवान इंतज़ार करते हैं कब ये जीवात्मा मेरी भक्ति में लगेगा, तब मैं इसको उपदेश करूँगा। क्योंकि नीति शास्त्र भी बोलते हैं, उपदेशानाम ही मूर्खानाम केवल विषवर्धनम। जिस प्रकार से आप सांप को दूध पिलाएँगे तो क्या होगा, उसका विषी वर्धन होगा। ऐसे ही मूर्ख लोगों को अगर उपदेश देंगे तो केवल उनके क्रोध का वर्धन होगा। तो इसीलिए मूर्ख लोगों को उपदेश सज्जन लोग नहीं देते। तो भगवान भी प्रतीक्षा करते हैं कि ऐसे मूर्ख लोग, अभक्त लोग किसी प्रकार से भक्तों के सानिध्य में आए, भक्ति में आए तो फिर भगवान उनको प्रेरणा देते हैं। नहीं तो फिर भगवान सात्वताम पति है, अपने भक्तों के उद्धार में हमेशा संलग्न रहते हैं। त्रिभुवन कर्मणं तमाल वर्णं रवि करा गौरवर अंबर दधाने वपुरलक कुलवृतनाम्बजं विजय सखे रतिरस्तु मे न अन्विद्या। नेक्स्ट कौन है? अजय प्रभु, पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के घनिष्ठ मित्र हैं। वे इस धरा पर अपने दिव्य शरीर में प्रकट हुए, जो तमाल वृक्ष सदृश नीले रंग का है। उनका शरीर तीनों लोकों, उच्च, मध्य तथा अधोलोक में हर एक को आकृष्ट करने वाला है। उनका चमचमाता पीताम्बर तथा चंदन की चित्रावली से सज्जित मुख कमल मेरे आकर्षण का विषय बने और मैं सकाम फलों की इच्छा ना करूं। हरे कृष्ण।
इस प्रकार जो निराकारवादी हैं उनको ध्यान लगाने में कितनी कठिनाई होती होगी, क्योंकि वो ध्यान लगाएँगे किस पे। लेकिन देखिए भगवान के शुद्ध भक्तों के लिए कितनी सहजता है कि वो भगवान के सुंदर वर्ण के ऊपर ध्यान लगाते हैं। या भीष्म पितामह भगवान के सुंदर शरीर, सुंदर वर्ण, उनके श्रृंगार इत्यादि के ऊपर अपना <clears throat> ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। और यह ध्यान केंद्रित करना एक नवीन भक्त के लिए भी सहज है और एक उत्तम कोटि जैसे भीष्म पितामह जैसे भक्त के लिए भी सहज है। तो इस प्रकार से भगवान के दिव्य अंगों के गुणगान भीष्म पितामह कर रहे हैं। राजीव प्रभु तात्पर्य पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। जब श्री कृष्ण स्वेच्छा से इस धरा पर प्रकट होते हैं तो वे अपनी अंतरंगा शक्ति के माध्यम से ऐसा करते हैं। उनके दिव्य शरीर के आकर्षक अंगों को देखने की इच्छा तीनों लोकों अर्थात ग्रह मंडल के उच्चस्थ, मध्यस्थ तथा अधोलोकों में होती है। ब्राह्मण ब्रह्मांड भर में कहीं भी भगवान कृष्ण जैसे सुंदर आकृति के शरीर वाला कोई नहीं है। अतएव उनके दिव्य शरीर को भौतिक रूप से निर्मित किसी वस्तु से कुछ लेना देना नहीं है। अर्जुन को यहाँ विजेता कहा गया है और कृष्ण को उसके घनिष्ठ मित्र। कुरुक्षेत्र युद्ध के बाद सरसैया पर लेटे भीष्मदेव भगवान कृष्ण की वेशभूषा का स्मरण कर रहे हैं, जिसे वे अर्जुन के सारथी के रूप में धारण किए हुए थे। जब अर्जुन तथा भीष्म के मध्य युद्ध चल रहा था तो भीष्म का ध्यान कृष्ण की चमचमाती वेशभूषा की ओर आकर्षित हुआ था और इस तरह वह अप्रत्यक्ष रूप में अपने तथाकथित शत्रु अर्जुन की प्रशंसा कृष्ण को अपने मित्र रूप में प्राप्त करने के लिए कर रहे थे। अर्जुन सदा ही विजेता रहा क्योंकि भगवान उसके सखा थे। भीष्मदेव इस अवसर का लाभ भगवान को विजय सखे अर्जुन के मित्र संबोधित करके उठाते हैं, क्योंकि जब भगवान को उनके भक्तों के साथ जोड़कर पुकारा जाता है तो वह अतीव प्रसन्न होते हैं, क्योंकि भक्तगण उनसे विभिन्न दिव्य रसों से बंधे हुए होते हैं। जब कृष्ण अर्जुन के सारथी थे तो सूर्य की किरणें भगवान के वस्त्रों पर पड़कर चमक रही थी और ऐसी किरणों के परावर्तन से उत्पन्न सुंदर रंग <coughs> भीष्मदेव से भुलाए भी नहीं भूल रहा था। योद्धा के रूप में वह वीर रस में कृष्ण से अपने संबंध का आस्वाद कर रहे थे। विभिन्न रसों में किसी भी रस में भगवान के साथ दिव्य संबंध होने पर भक्त सर्वाधिक आनंद प्राप्त करते हैं। अल्पज्ञ संसारी लोग जो भगवान के दिव्य रूप में अपने को संबंधित दिखाना चाहते हैं, वह सीधे ही ब्रजधाम की गोपियों का अनुकरण करते हुए माधुर्य रस का दिखावा करते हैं। भगवान के साथ ऐसा हल्का प्रेम संबंध संसारी व्यक्ति की कुत्सित भावना का द्योतक है, क्योंकि जिसने भगवान के साथ माधुर्य रस का आनंद उठा लिया है वह संसारी श्रृंगार रस में लिप्त नहीं होता, क्योंकि इसकी भर्त्सना संसारी नीति शास्त्र ने भी की है। भगवान के साथ आत्म विशेष का नित्य संबंध क्रमानुसार विकसित होता है। परमेश्वर के साथ जीव का सही संबंध पांच प्रमुख रसों में से किसी एक में हो सकता है और असली भक्त के लिए इसमें कोई अंतर नहीं पड़ता। भीष्मदेव इसके जीते जागते उदाहरण हैं। तो हमें ध्यान देकर यह समझना है कि वह महान सेनानायक भगवान से किस प्रकार दिव्य रूप से जुड़े हुए हैं। हरे कृष्ण बोलिए।
देखिए, जिस व्यक्ति ने भीष्म पितामह को इतने सारे बाणों से छलनी किया, क्या उस व्यक्ति का कोई सामान्य पुरुष गुणगान कर सकता था? इससे पता पड़ता है कि भीष्म पितामह सारे अनर्थों से ऊपर उठे हुए थे। वह भगवान को संबोधित कर रहे हैं विजय सखे नाम से, अर्जुन के सखा के नाम से संबोधित कर रहे हैं। इसका मतलब वो सारे कलमशों से ऊपर उठ गए हैं। जिस व्यक्ति ने उनको इतने बाणों से छलनी किया, उसी व्यक्ति की प्रशंसा करते हुए भगवान को संबोधित कर रहे हैं कि आप तो उनके सखा हैं। तो उस प्रकार से भीष्म पितामह शुद्ध भक्ति के चरम सीमा पर हैं और इस प्रकार से अपना पूरा ध्यान भगवान पे केंद्रित करके उन्हें प्रार्थना कर रहे हैं कि आपके दिव्य अंगों को जो सर्वाकर्षक हैं, मेरी मति <clears throat> पूर्ण रूप से एब्जॉर्ब कर ले, पूर्ण रूप से मेरे मन में मैं आपके रूप को सजा लूं, मेरे आपके रूप को मैं आवृत्त कर लूं। नेक्स्ट, युधि तुरगराज विधुर्म विश्वक कचलुलित श्रमवरी अलंकृतस्य मम निशीत शरीर विभिद्यमान त्वचि विलासत् क्वचे स्तु कृष्ण आत्मा। वीर प्रसाद प्रभु, आप आ नहीं पाए? हाँ, माता जी तो आई हैं।
हाँ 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 प्रभु जी, हरे कृष्ण। मैं बाहर हूँ थोड़ा छत्तीसगढ़ में।
ओके,
हरे कृष्ण प्रभु जी। युद्ध क्षेत्र में जहाँ मित्रतावश भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के साथ थे, भगवान श्री कृष्ण के लहराते केश घोड़ों की टापों से उठी धूल।
से धूसरित हो गए थे तथा श्रम के कारण उनका मुखमंडल पसीने की बूंदों से भीग गया था। मेरे तीक्ष्ण बाणों से बने घावों से इन अलंकरणों की शोभा और भी बढ़ गई थी और वे उनका आस्वादन कर रहे थे। मेरा मन उन्हीं भगवान श्री कृष्ण के प्रति आकर्षित है। हरे कृष्ण।
<laughs> जो व्यक्ति मरने वाला हो, उसको वही आकर्षण याद आते हैं जिनसे वो आसक्त हो। अभी भीष्म पितामह मृत्यु ग्रहण करने वाले हैं और क्या याद कर रहे हैं कि भगवान के लहराते केश उनके सामने आ रहे थे, धूल उनके चेहरे पर लगी हुई थी और श्रम के कारण उनके मुखमंडल पर पसीना आ रहा था। तो यह सब बातें एक आसक्ति का लक्षण है। व्यक्ति भौतिक आसक्ति में अपने पत्नी बच्चों को याद करता है, अगले जीवन में वह स्त्री बन जाता है। स्त्री अपने पति को याद करती है, अगले जीवन में वह पुरुष बन जाती है। लेकिन भक्त भगवान को स्मरण करता है, इसलिए भगवत धाम चला जाता है। और भीष्म पिता बोल रहे हैं कि मेरे बाणों से कई बार भगवान आपको घाव लगे। हाँ तो जब भीष्म पिता बाण चलाते थे, कई बार जब युद्ध होता है, सारथी को भी बाण लगते हैं, तो भगवान को कई बार बाण लगे, तो बाणों के घाव से भी आप बड़े सुंदर लग रहे थे। तो इसका अर्थ यह नहीं है कि भगवान का शरीर भी भौतिक था। लीला के लिए भगवान ने भी वह घावों को स्वीकार किया और भीष्म पितामह के दिए हुए घाव भगवान को बड़े प्रिय लग रहे थे। लेकिन एक और बात भीष्म पितामह बताना चाह रहे हैं कि मैं आपको बाणों से घायल कर रहा था, लेकिन आप मुस्कुराते हुए मुझे देख रहे थे और आप अर्जुन को छोड़ करके गए नहीं कि अरे कैसी जगह मुझे बैठा दिया, मैं युद्ध भी नहीं कर पा रहा हूं और मुझे बाण भी लग रहे हैं, ऐसा भी आपने नहीं किया। तो अर्जुन से प्रेम प्रदर्शन करने के लिए आप वहां बैठे रहे, सारथी के कार्य करते रहे, और मुझसे प्रेम प्रदर्शन करने के लिए आप मेरे तीक्ष्ण बाणों को सहन करते रहे और मुस्कुराते रहे। तो आपने दोनों का मान रखा, दोनों को आपने प्रेम दिया। तो उस प्रकार से भगवान का अपने भक्त वात्सल्यता के बारे में भीष्म पितामह बता रहे हैं। श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बताते हैं, जिस प्रकार पति पत्नी जब प्रेम करते हैं, कई बार उस प्रेम में आ, कुछ एक दूसरे को क्षति पहुंचा सकते हैं शारीरिक रूप से, लेकिन वह प्रेम का लक्षण है। उसी प्रकार से भीष्म पितामह ने जो बाण चलाए, तो उन बाणों के माध्यम से हो सकता है भगवान को बाह्य रूप से घाव लगे, लेकिन वह घाव वास्तव में भगवान को बड़े प्रिय लगे और भीष्म पितामह उसी स्थिति को याद करके अपने अंतिम क्षणों में भगवान को स्मरण कर रहे हैं। संपदि सखी संपदि सखी वचो निशम्य मध्ये निज परयोर्बलयोरथं निवेश्य स्थितवती परसैनिकयोरक्षण हृत्वती पार्थ सखे रतिर्ममस्तु। प्रमोदानंद प्रभु जी पढ़िए।
कृष्ण धन्यवाद प्रणाम प्रभु जी। अपने मित्र के आदेश का पालन करते हुए भगवान श्री कृष्ण कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में अर्जुन तथा दुर्योधन के सैनिकों के बीच में पृष्ठ हो गए और वहाँ स्थित होकर उन्होंने अपने कृपापूर्ण चितवन से विरोधी पक्ष की आयु क्षीण कर दी। ये सब शत्रु पक्ष, शत्रु पर उनके दृष्टिपात करने मात्र से हो गया। मेरा मन उन कृष्ण कृष्ण में स्थित हो, मेरा मन मन उन कृष्ण में स्थित हो स्थिर हो। हरे कृष्ण, धन्यवाद।
तो भीष्म पितामह सामने से पूरा लाइव टेलीकास्ट देख रहे थे, क्योंकि जो लोग पांडवों की तरफ थे उनको तो भगवान की पीठ दिख रही थी, लेकिन भीष्म पितामह एकदम सामने बैठे थे तो कृष्ण का साक्षात दर्शन कर रहे थे। वह देख पा रहे थे कैसे भगवान युद्ध स्थल में जब रथ लेकर के आए और जैसे ही दृष्टिपात की, क्योंकि भगवान की दृष्टि मतलब है काल। भगवान जब प्रकृति के ऊपर दृष्टिपात करते हैं तो सृष्टि शुरू होती है, तो भगवान की दृष्टि को काल बताया गया है। तो जो व्यक्ति की दृष्टि काल हो वह अपनी दृष्टि से व्यक्तियों की आयु को हर भी सकता है। तो उस प्रकार से भगवान ने जब दृष्टिपात किया तो पहले ही सबकी आयु हर ली थी, और उस प्रकार से फिर युद्ध तो मात्र एक, एक केवल अभिनय था। तो उस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण जो सर्वशक्तिमान है, काल को भी नियंत्रण करने वाले हैं, ऐसे भगवान श्री कृष्ण में अपनी मति को स्थिर करके भीष्म पितामह प्रार्थना कर रहे हैं। दीपिका माता जी तात्पर्य पढ़िए। ओके, सागरिका माता जी आप पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। श्रीमद् भागवत गीता 1.21 30 25 में अर्जुन ने अच्युत भगवान श्री कृष्ण को आज्ञा दी कि वे उसके रथ को सैनिकों के व्यूह के बीच में ले चलें। उसने उन्हें कहा कि वे वहाँ तक, तब तक ठहरें जब तक वह युद्ध में आए हुए उन शत्रुओं का निरीक्षण पूरा न कर लें, जिनसे उसे लड़ना था। जब श्री भगवान से यह कहा गया तो उन्होंने तुरंत वैसा ही किया। मानो वे कोई आज्ञा पालक हों। श्री भगवान ने विपक्षी दल के सभी महत्वपूर्ण व्यक्तियों की ओर संकेत करते हुए कहा, ये रहे भीष्म देव ये रहे द्रोण इत्यादि। परम पुरुष होने के कारण श्री भगवान ना तो किसी के आज्ञा पालक हैं, न संदेह संदेशवाहक, चाहे वह जो भी हो, लेकिन अपने शुद्ध भक्तों पर अहेतु की कृपा तथा वात्सलता के कारण कभी कभी वे अपने भक्त के आदेश का पालन एक तत्पर।
दास की तरह करते हैं। अपने भक्त के आदेश का पालन करते हुए वे उसी प्रकार प्रसन्न होते हैं जिस प्रकार पिता अपने नन्हे बालक के आदेश को पूरा करने में, करने से प्रसन्न होता है। यह तभी संभव है जब श्री भगवान तथा उनके भक्तों के बीच शुद्ध दिव्य प्रेम हो और भीष्मदेव इस तथ्य से भली भांति अवगत थे, इसलिए उन्होंने श्री भगवान को पार्थ सके कहकर संबोधित किया। हरे कृष्ण प्रभु।
तो इस प्रकार से भगवान <clears throat> अपने भक्तों के द्वारा पहचाने जाते हैं। हमने पहले भी देखा था। यहाँ पर दो बातें बताई गई हैं कि जो भक्ति विहीन है, जो धर्म विरुद्ध थे, उनको तो दृष्टिपात करके भगवान ने उनकी शक्ति, उनकी आयु को हर लिया। और दूसरी ओर भगवान अपने भक्तों के सारथी बन करके बैठे हुए हैं, उनकी सेवा कर रहे हैं। उनकी आयु तो बहुत दूर की बात है, उनकी सेवा करने के लिए भगवान तत्पर है। इसलिए यहाँ पर फिर पार्थ सखे कह करके भीष्म पितामह संबोधित कर रहे हैं कि आप अर्जुन के सखा हैं, अर्जुन के सारथी हैं, और आपने बाकी जो धर्म विरुद्ध अभक्त थे उनकी आपने आयु हर ली है। तो उस प्रकार से आप भक्तों के ऊपर वात्सल्य रखते हैं, और यद्यपि आप पक्षपात नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी आपकी लीलाओं से ऐसा दिखता है कि आप भक्तों को ज्यादा स्नेह करते हैं। दीपिका माता जी आगे पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। भगवान ने अपनी कृपा अपनी कृपा पूर्ण चिंता चितवन से विपक्षियों की आयु क्षीण कर दी। कहा जाता है कि कुरुक्षेत्र के युद्ध युद्ध क्षेत्र में सम्मिलित सारे योद्धाओं को मोक्ष लाभ हो सका, क्योंकि मृत्यु के समय उन्होंने साक्षात भगवान के दर्शन किया था। अतएव अर्जुन के शत्रुओं की आयु को क्षीण करने का अर्थ यह नहीं होता कि कृष्ण अर्जुन के पक्ष ले रहे थे। वस्तुतः वे विपक्षियों पर कृपालु थे, क्योंकि यदि वे सामान्य तौर पर घर में मरे होते तो उन्हें मोक्ष लाभ नहीं हुआ होता। यह उन्हें मृत्यु के समय भगवान के दर्शन करने का तथा भौतिक जीवन से मुक्ति पाने का अवसर मिला था। <clears throat> अतएव भगवान सर्व मंगलमय हैं और वे जो कुछ करते हैं वे सबों की भलाई के लिए होता है। ऊपर ऊपर से यह सब उनके घनिष्ठ मित्र अर्जुन की विजय के लिए प्रतीत हो रहा था, लेकिन वास्तविक रूप में वह अर्जुन के शत्रु की भलाई के लिए था। ऐसे ऐसे हैं भगवान के दिव्य कार्यकलाप, और जो भी इन्हें समझता है वह भी इस भौतिक शरीर का त्याग करने के पश्चात मोक्ष प्राप्त करता है। भगवान किसी भी हाल हालत में कोई गलत कार्य नहीं करते, क्योंकि वे परम पूर्ण हैं और सर्व सर्वदा सबों के लिए मंगलमय है। हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्ण। तो ऐसा देखने में लग सकता है कि भगवान ने देखिए पक्षपात किया, अर्जुन को तो विजय करा दिया, बाकी को मार दिया, लेकिन यहाँ प्रभुपाद बता रहे हैं अगर वो घर में मरते अगर वो अपने भौतिक कार्यकलाप करते हुए शरीर त्यागते तो तो और मुश्किल हो जाती, क्योंकि कर्म बंधन में फंस जाते। यहाँ भगवान का दर्शन करते हुए उनकी मृत्यु हुई तो उनको सदगति प्राप्त हुई। इस प्रकार से भगवान समग्र रूप से सारी जीवात्माओं का उद्धार करते हैं। कभी किसी को सजा दे करके, कभी किसी को भक्ति दे करके, अनेक अनेक यत्नों से जीवात्मा का उद्धार करते हैं। हरे कृष्ण। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। तो आज गीता जयंती का बहुत शुभ अवसर है। मैं अनुरोध करूँगा जो लोग Ujjain में हैं अपनी रजाइयों से निकलें, जल्दी से तुरंत मंदिर आ जाएँ। पौने आठ बजे से यहाँ यज्ञ है, उसके बाद गीता के ऊपर पाठ है। बसंत प्रभु पांडाल में खड़े हुए हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं। यज्ञ वेदी दिखा रहे हैं, दिख रहा है आप लोगों को यह यज्ञ वेदी? <laughs>
नहीं प्रभु जी, नहीं दिखाई दे रही।
जस्ट एक सेकंड में इनको ये करता हूँ, स्पॉटलाइट करता हूँ।
दिख रहा है प्रभु जी।
यह यज्ञ
दिख रहे प्रभु जी।
हरे कृष्णा दिख रहा है।
बन रही है <laughs> और सब अरेंजमेंट हो रहे हैं, तो आप लोग तुरंत जल्दी से मंदिर में आ जाइए। गीता के ऊपर पाठ भी होगा, कीर्तन होगा, महाप्रसाद होगा, गो पूजा होगी, गो सेवा होगी, यज्ञ होगा। और आज भी मौका है, आज सबसे महत्वपूर्ण दिन है जिस दिन हम गीता को जो लोग नहीं डिस्ट्रीब्यूट कर पाए वो लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। आज पहली बार Ujjain के जो नए मेंबर्स जुड़े हुए हैं, बहुत सारे मुख्य इस क्लास में आते हैं, उन सबने मिलके भगवत गीता डिस्ट्रीब्यूट की है और हर एक एक व्यक्ति ने 108 से ज्यादा ही की है, 108 से कम किसी ने नहीं की है। तो उस तरह सब लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के भाग लिया है। तो आज सब लोग इकट्ठे होने वाले हैं, आप सब भी आइए, भाग लीजिए। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय, समवेत भक्त वृंद की जय, गीता जयंती महामहोत्सव की जय। हरे कृष्ण।